Hello, hello, hello all toppers. A very, very warm welcome in this amazing session of practical, and today we are going to perform a very, very important practical of your class 12th. और आपके प्रैक्टिकल का नाम है potentiometer. और आज हम इस potentiometer की हेल्प से हम दो ईएमएफ को कंपेयर करने वाले हैं। हमारे पास दो डिफरेंट डिफरेंट सेल होंगे, हमारे पास दो डिफरेंट डिफरेंट सेल होंगे। एक होगा हमारा लेक्लांसे सेल और एक होगा हमारा डैनियल सेल। हम देखेंगे उनके ईएमएफ का कंपैरिजन कि कौन सा ईएमएफ ज्यादा होता है, किसका ईएमएफ बड़ा होता है, दोनों का ईएमएफ का रेशियो क्या होता है। तो उसके लिए हम यूज करने वाले हैं हमारा potentiometer का सारा सेटअप। मैं आपको जल्दी ही उसका टूर करवाने वाला हूं। I am your physics mentor Shubham Pareek. Let we start the circuit diagram first. तो जो सर्किट डायग्राम है वो किस तरीके से होगा potentiometer का, listen to me very thoughtfully. ये देखिए, ये आपका है बैटरी एलिमिनेटर, ठीक है। सर्किट में आपको ये सारी चीजें दिखने वाली हैं। बहुत शानदार ये Experiment होगा, हर चीज वन बाय वन आपके सामने लाइव प्रैक्टिकल करूंगा, रीडिंग्स भी आप खुद नोट करेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बैटरी एलिमिनेटर, अच्छा बैटरी का ये जो terminal है ये कैसा terminal हो गया, पॉजिटिव, और ये कैसा हो गया, नेगेटिव। ये, ये सब लोग समझते हैं। अच्छा, अब ये जो आपका सर्किट है इसको अपन बोलते हैं प्राइमरी सर्किट। क्या बोलते हैं? Primary circuit, primary circuit, correct. अच्छा, अब ये जो आपका पूरा वायर है, ये जो वायर है पूरा, ये जो पूरी लेंथ है ये वायर की, ये पूरा जो वायर है this is called as potentiometer wire. इसको क्या बोला जाएगा? Potentiometer wire, potentiometer wire. आप इस सर्किट डायग्राम को बहुत अच्छे से देखना और मैच करना कि जब हम हमारे टूर पे चलेंगे, टूर कौन सा, जब मैं आपको पूरा सेटअप आपके सामने दिखाऊंगा तो आप देखना कि क्या ये सारी चीजें आपको वहां दिख रही है, क्या जैसा कनेक्शन यहां पर है वैसा ही वहां पर कनेक्शन है कि नहीं है। बिल्कुल ध्यान से समझना। बैटरी एलिमिनेटर, इसका जो पॉजिटिव terminal है ये potentiometer के किसी एक एंड से कनेक्टेड है, ठीक है। यानी हम मान लेंगे, हम मान लेंगे कि यार इसका जो पॉजिटिव terminal है ये यहां से इसके ए से कनेक्टेड है, ठीक है। इस वायर के एक एंड को मैंने क्या बोल दिया, ए बोल दिया। अच्छा, अब जो बैटरी का जो नेगेटिव है that is connected with rheostat. अच्छा, ये रियोस्टेट का क्या काम है, this is called as variable resistance. क्या बोला जाएगा इसको? Variable resistance. हम इसको कम ज्यादा कर सकते हैं। बेसिकली यहां पर अगर resistance का वैल्यू बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, कम करना है तो कम कर सकते हैं। रियोस्टेट यहां पर लगा हुआ होगा और पॉजिटिव यहां से कनेक्ट होने के बाद जो नेगेटिव terminal होगा वो रियोस्टेट से कनेक्टेड होगा और रियोस्टेट का जो दूसरा terminal होगा वो आगे आकर, वो आगे आकर या फिर आप यहां पर मान लें ये आपका potentiometer वायर के दूसरे एंड से कनेक्टेड होगा। ये आपका प्राइमरी सर्किट है। फिर से देखेंगे इसको, पॉजिटिव जो terminal है बैटरी का वो किसी एक एंड से कनेक्टेड होगा और जो नेगेटिव terminal होगा वो रियोस्टेट, रियोस्टेट से कनेक्टेड होगा और रियोस्टेट फिर आगे जाकर potentiometer वायर के किसी दूसरे एंड से कनेक्टेड होगा। ये प्राइमरी सर्किट। अब हम इस एंड को बोलेंगे पॉजिटिव एंड। आपको हमेशा सर्किट बनाने से पहले ये चेक कर लेना है कि जिस जगह पर आपने इस एलिमिनेटर का पॉजिटिव एंड कनेक्ट किया है, इस एलिमिनेटर का पॉजिटिव कनेक्ट किया है, यहां पर सारे पॉजिटिव कनेक्ट होंगे। अच्छा, एक सेल लिया है मैंने लेक्लांसे सेल, इसका भी पॉजिटिव terminal आप यहां से कनेक्ट करेंगे। दूसरा सेल मैंने लिया है कौन सा, डैनियल सेल, इसका भी पॉजिटिव आप यहां पर एंड करेंगे। तो सर्किट को इजी बनाने के लिए कंसेप्ट, कंसेप्ट को दोहराएंगे, चिल्लाएंगे, ऊपर के माले में सेट होना चाहिए कि इसके ऊपर सारे पॉजिटिव यहां पर कनेक्टेड होंगे। अच्छा, अब उसके बाद जो नेगेटिव है वो यहां पर एक two way switch, two way switch, two way switch इससे कनेक्टेड होगा, ठीक है। और ये टू वे स्विच में यहां पर ये दो कीज हैं और जो सेंटर है वो इस तरीके से galvanometer से कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। जो सेंटर है वो इस तरह से galvanometer से कनेक्टेड रहेगा। galvanometer का पॉजिटिव इसके सेंटर से कनेक्टेड होना चाहिए और नेगेटिव आगे जॉकी से कनेक्टेड होना चाहिए। पॉजिटिव इसके सेंटर से, नेगेटिव इसके जॉकी से, ठीक है। तो ये है आपका सेटअप जो आप थ्योरेटिकल सेटअप बोल सकते हो। एग्जैक्टली सेम प्रैक्टिकल में आपको प्रूव होगा और आप ये मैच करना, पूरे प्रैक्टिकल को ध्यान से देखना, आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। तो इस सेटअप को मैं अभी आपको लेकर चलूंगा। कंसेप्ट जो हम लगाने वाले हैं वो कैसे लगाएंगे, देखो जो कंसेप्ट होता है वो होगा E one by E two that should be equal to L one by L two. तो ये E1 क्या है, हमारे इन बैटरीज के, ये जो आपकी बैटरीज हैं E1 और E2, इनके ईएमएफ है। जो ये जो बैटरी एलिमिनेटर है इसका ईएमएफ हमें पता है, हम इसको मैनेज कर सकते हैं, कम ज्यादा कर सकते हैं। E1 और E2 का हमारे को रेशियो देखना है कि कितना आ रहा है, ठीक है। और L1 और L2 क्या होगी, हमारी रीडिंग होगी। तो आपको थियोरेटिकल अप्रोच समझ में आई होगी। And let we go to the practical setup. Come, ये आपका पॉजिटिव terminal है, you can see, ये देखो यहां पर मार्किंग्स दे रखी होती है, तो ये पॉजिटिव terminal है, ठीक है। तो कनेक्शन का ही रोल है, कनेक्शन अगर आपने सही किया तो आपके सारे रीडिंग बिल्कुल अच्छे से आने वाले हैं। तो ये जो है, ये जो है ये आपका पॉजिटिव terminal है, ठीक है। अच्छा, और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पॉजिटिव को अपन किससे जोड़ेंगे, potentiometer वायर के एक एंड से जोड़ेंगे। तो मैं आपको ले चलता हूं potentiometer वायर के एक एंड पर। तो ये जो आपका पॉजिटिव है, ये देखो मैंने यहां पर potentiometer वायर के एक एंड से जोड़ दिया है, ठीक है। यहां से मैंने इसको, मतलब इसके पॉजिटिव को मैंने यहां पर जोड़ा है। तो अब जैसा कि मैंने बताया था अल्टीमेट कंसेप्ट, एक एंड जो आपने पॉजिटिव से जोड़ रखा है वहां पर सारे पॉजिटिव कनेक्ट होंगे, मतलब अब सारे पॉजिटिव यहां पर कनेक्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला ये कनेक्शन आप देख लेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखिए बैटरी जैसी ऑन करूंगा तो ऑन हम तब करेंगे जब रीडिंग लेंगे। तो अभी मैं आपको केवल और केवल टूर पर लेके जा रहा हूं।
ठीक है। तो ये बैटरी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, पॉजिटिव को आपने कनेक्ट कर रखा है इसके साथ, ठीक है। उसके बाद जो बैटरी का नेगेटिव terminal है, फटाफट से देखेंगे, बैटरी का जो नेगेटिव terminal है ये किससे कनेक्टेड होना चाहिए। जैसा कि मैंने बताया था सर्किट डायग्राम में, ये आपका रियोस्टेट के साथ कनेक्टेड होना चाहिए। ये है आपका रियोस्टेट, ठीक है, ये रियोस्टेट के साथ कनेक्टेड है। यहां पर बैटरी का नेगेटिव इसके साथ कनेक्टेड है, ठीक। उसके बाद जब आपने एक कनेक्शन यहां पर लोअर एंड पे कर दिया, अब ये है आपका स्लाइडर, ठीक है, इसको आप कम ज्यादा करके, इसको आप कम ज्यादा करके क्या कर सकते हैं, रियोस्टेट का जो resistance का वैल्यू है इसको कम ज्यादा कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ठीक है। और दूसरा एंड ऐसे ऊपर, कई बार स्टूडेंट गलती कर देते हैं, यहां से कनेक्ट कर देते हैं तो वो रीडिंग गलत आता है, ठीक है। यहां पर आप ध्यान देंगे, यहां पर नेगेटिव terminal जो बैटरी का है, नेगेटिव terminal ये यहां पर आकर इस रियोस्टेट के एक एंड से जुड़ेगा और फिर अपर एंड से ये जाते हुए रियोस्टेट जा रहा था potentiometer वायर के दूसरे एंड पर। तो यहां पर एक सर्किट कंप्लीट हो गया। ये देखिए, यहां से आपका जो ये प्लस, यहां से एक बार पूरा पूरा अपन सेटअप देख रहे हैं, प्लस जो है वो potentiometer वायर के एक एंड से कनेक्टेड है। उसके बाद ये सारे वायर्स, ये जो सारे वायर्स हैं potentiometer के, जो ये सारे वायर्स हैं one by one, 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 यहां तक आ गए। उससे फिर आगे यहां पर आपका ये रियोस्टेट कनेक्टेड है और रियोस्टेट का जो एक terminal है इधर वाला, ये इसके नेगेटिव से कनेक्टेड है। तो आपको ये सर्किट वापस एक पूरा रनिंग दिख रहा होगा। जैसे ही मैं इसको यहां पर ऑन करूंगा तो ये सर्किट रन करना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद एज I told you कि यहां पर ये जो आपका एंड है, इसको मैंने बोला है पॉजिटिव एंड, मतलब सारे सेल के पॉजिटिव यहां पर एंड, यहां पर कनेक्ट होंगे। बैटरी एलिमिनेटर का भी पॉजिटिव मैंने यहां पर कनेक्ट किया है। अच्छा, ये जो आप देख पा रहे हैं, ध्यान से देखो भाई, ये जो आप देख रहे हैं ये है आपका लेक्लांसे सेल। क्या है? लेक्लांसे सेल, ठीक है। और इसके बाजू में, ठीक है, वेट कर रहा है अपने टर्न का, ये जो है ये है आपका डैनियल सेल, ठीक है। इसको हमने बना लिया है। हम इन दोनों सेल्स के, इन दोनों सेल्स के ईएमएफ को कंपेयर करने वाले हैं, इन दोनों सेल्स के ईएमएफ को कंपेयर करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, हम पहले इनके बारे में चर्चा करेंगे कि ये कैसे बनते हैं। ये जो आपका सेल है लेक्लांसे सेल, इसमें यहां इसके कंटेनर में जो मैंने सोल्यूशन डाल रखा है वो डाल रखा है अमोनियम क्लोराइड। ये जो आपका सोल्यूशन है that is ammonium chloride, और इसके अंदर मैंने एक यहां पर जिंक रॉड को डिप कर रखा है, जिंक रॉड को डिप कर रखा है, ठीक है। और ये एक पोरस है, तो यहां पर जो ये जिंक रॉड होगी ये आपका नेगेटिव terminal की तरह एक्ट करेगा, ठीक है, जिंक रॉड। और यहां पर ये जो terminal है ये पॉजिटिव की तरह एक्ट करेगा। तो जैसा कि मैंने बताया था कि इस पर आपको सारे पॉजिटिव जोड़ने हैं, तो देखो यहां पर मैंने इसका पॉजिटिव इसके पॉजिटिव से कनेक्ट कर दिया, तो ये आपको मैच करवाने में हेल्प करेगा, सर्किट को अच्छे से बनाने में हेल्प करेगा। तो पॉजिटिव को पॉजिटिव से जोड़ दिया, ठीक है। अच्छा, अब जो इसका नेगेटिव है, जो इसका नेगेटिव है वो जा रहा है हमारे टू वे की में, टू वे स्विच में जा रहा है। देखो ये आपका नेगेटिव एक एंड से मैंने यहां पर कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये यहां पर कनेक्ट कर दिया।
करेक्ट। चलिए उसके बाद ये दूसरा जो सेल है हमारा that is Daniel cell. अच्छा, डेनियल सेल में ये आपका कॉपर है, कॉपर ये जो आपको कंटेनर दिख रहा है ये कॉपर का है, और इसके अंदर हमने एक, इसके अंदर हमने एक सॉल्यूशन भर रखा है, ठीक है, that is copper sulphate, ठीक है। ये कॉपर के कंटेनर में कॉपर सल्फेट भर रखा है। ये जो आप व्हाइट पार्ट देख पा रहे हैं that is salt bridge, salt bridge, और सॉल्ट ब्रिज के हमने डाइल्यूट H two S O four डाला है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाला है, और इसके अंदर हमने एक जिंक रॉड डाली है, ठीक है। तो यहां पर जो आपका ये जो कॉपर वाला पार्ट है, कॉपर के, कॉपर से जो ये एंड कनेक्टेड है, ये कैसे एक्ट करने वाला है, ये आपका पॉजिटिव terminal है। और हमेशा याद रखेंगे कि ये जो जिंक रॉड होगा, zinc rod act as a negative terminal, ठीक है। फिर से देखेंगे इसका सॉल्यूशन क्या है, कॉपर, कॉपर के कंटेनर में कॉपर सल्फेट और इस सॉल्ट ब्रिज के अंदर यहां पर आपने डाइल्यूट H two S O four डाल रखा है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाल रखा है, ठीक है। तो यहां पर भी जिंक रॉड जो होगा नेगेटिव की तरह काम करेगा और वो पॉजिटिव की तरह। तो देखो ये पॉजिटिव में देखो मैंने ये आप कनेक्शन अच्छे से देखें, पॉजिटिव को मैंने देखो इसके पॉजिटिव एंड से, क्योंकि एलिमिनेटर का पॉजिटिव यहां से जुड़ा हुआ है, लेक्लांसे का पॉजिटिव यहां से जुड़ा हुआ है, तो यहां पर कनेक्शन को सही करने के लिए हम इस डेनियल का भी पॉजिटिव यहां पर ही कनेक्ट करेंगे, करेक्ट। और जो नेगेटिव terminal है, और जो नेगेटिव terminal है वो हमारे टू वे की के साथ जुड़ा हुआ है। जिस तरीके से आपने लेक्लांसे में जोड़ा था तो एक पॉजिटिव तो इसके साथ जोड़ दिया, वैसे डेनियल में भी आपने एक पॉजिटिव यहां से जोड़ दिया, और जो नेगेटिव है उसको अपन ने टू वे स्विच के साथ जोड़ दिया, as you can see it very clearly, ठीक है। तो लेक्लांसे का पॉजिटिव इसके साथ, लेक्लांसे का पॉजिटिव इसके साथ, लेक्लांसे का नेगेटिव जो जिंक रॉड है वो टू वे की के साथ। ऐसे ही डेनियल का पॉजिटिव जो है वो इस एंड के साथ, और डेनियल का जो नेगेटिव जिंक रॉड वाला है वो टू वे, टू वे की के साथ कनेक्टेड है। अच्छा, अब हम इस मिडल वाले से हमने एक galvanometer को कनेक्ट कर रखा है, galvanometer जो कि हमारे को बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। तो यहां से जो मिड है इससे मैंने पॉजिटिव को कनेक्ट करना है, पॉजिटिव को, ठीक है। ये पॉजिटिव यानी इस terminal से हमने galvanometer के पॉजिटिव को कनेक्ट किया है और नेगेटिव से कनेक्ट कर दिया है मैंने जॉकी, नेगेटिव से कनेक्ट कर दिए मैंने जॉकी, यहां से पॉजिटिव और नेगेटिव से कनेक्ट कर दी मैंने जॉकी। अब मैं इस जॉकी को यहां पर स्लाइडर पर घुम, इस स्लाइडर को घुमाऊंगा और रीडिंग लूंगा। तो ये था आपका पूरा का पूरा सेटअप, ठीक है। तो इस पूरे सेटअप को आप थ्योरेटिकल जो हमने सेटअप पढ़ा था, समझा था, उससे रिलेट कर पा रहे हो। कनेक्शन बिल्कुल ऐसे करने हैं, ऐसा कनेक्शन करेंगे और अब हम मैच भी करेंगे कि क्या हमारा पूरा कनेक्शन सही है या नहीं, और उसके बाद लेंगे reading. So let's start. Hello student, तो देखिए आपने जब ये पूरा सेटअप कर लिया तो सबसे पहले हमें ये चेक करना है कि यार हमारा सेटअप सही से कनेक्टेड है कि नहीं है। हमने बिल्कुल प्रॉपरली सबको कनेक्ट किया है, लेकिन फिर भी चेक करने के लिए आपके पास एक इसके लिए भी एक छोटा सा आपको Experiment करना चाहिए ताकि आपको ये बिलीव हो जाए कि नहीं यार जो आपका ये सेटअप है ये बिल्कुल सही से कनेक्टेड है। जैसे ही मैंने यहां पर बैटरी को स्टार्ट किया, देखो बैटरी एलिमिनेटर को स्टार्ट किया तो यहां पर देखेंगे तो जो आपका एक एंड है potentiometer वायर का और ये आपका दूसरा एंड है potentiometer वायर का। तो अगर आपने जब इस जॉकी को यहां कनेक्ट किया, देखो यहां पर जब आप कनेक्ट करेंगे तो ये आपका डिफ्लेक्शन कर रहा है इस तरफ, ठीक है, एक तरफ डिफ्लेक्ट, डिफ्लेक्ट कर रहा है, और जब आप इसको दूसरे एंड पर कनेक्ट करेंगे तो वो दूसरी तरफ डिफ्लेक्ट करना चाहिए, ठीक है। इधर किया तो आपका एक तरफ किया, दूसरी तरफ किया तो दूसरी तरफ डिफ्लेक्ट किया। अगर आपका galvanometer इस तरीके से रीडिंग दे रहा है, इसका मतलब यस हमारा जो ये सेटअप है ये बिल्कुल परफेक्टली फाइन है। अब हम हमारे Experiment को परफॉर्म कर सकते हैं। यस स्टूडेंट, सो हम अब रीडिंग लेना स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये देख लीजिए यहां पर आपका ये टू वे की है। अच्छा, ये जो है आपका ये किससे कनेक्टेड है, देखो ये आपका है लेक्लांचे सेल से कनेक्टेड, ठीक है, लेक्लांचे सेल से कनेक्टेड है। और जो उधर वाला सेटअप है वो आपका आपके डेनियल सेल के साथ कनेक्टेड है। तो सबसे पहले मैं रीडिंग ले रहा हूं लेक्लांचे के साथ, ठीक है। तो मैं यहां से क्या करूंगा, जो डेनियल वाला है इस की को मैं ओपन कर दूंगा, डेनियल वाले की को ओपन कर दूंगा, इसको हटा दिया मैंने, मतलब ये, ये कनेक्शन यहां पर ब्रेक हो चुका है। जो कनेक्शन अभी वर्क कर रहा है, क्योंकि यहां पर आपका की यहां पर क्लोज्ड है, की क्लोज्ड है, यहां पर मैंने की को हटा लिया, ओपन कर दिया है सर्किट को, यहां पर ये की क्लोज्ड है। तो इस समय जो इस सर्किट में कनेक्टेड है वो सेल है लेक्लांसे, तो लेक्लांसे का नेगेटिव इसके साथ और लेक्लांसे का पॉजिटिव यहां पर, और आगे हमारा galvanometer. तो जो ये रीडिंग आएगी ये आपके लेक्लांसे सेल की रीडिंग आने वाली है, करेक्ट है। तो जो की आपका क्लोज रहेगा उसी सेल का रीडिंग आने वाला है, ठीक है। चलिए यस स्टूडेंट, तो जो हमारा पहला रीडिंग है वो आने वाला है लेक्लांसे सेल की करस्पॉन्डिंग, क्योंकि लेक्लांसे सेल यहां पर कनेक्टेड है, ये जो की है ये क्लोज्ड है और galvanometer के साथ मेरा जॉकी कनेक्टेड है। तो सबसे पहले यहां पर चेक करेंगे, देखते हैं कि यहां से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, इस एंड से स्टार्ट कर रहा हूं, जहां से हमारा ये पॉजिटिव एंड जिसको है, जहां से अपने सारे पॉजिटिव कनेक्ट कर रखे थे वहां से आपको रीडिंग स्टार्ट करना है। तो यहां से मैंने देखा तो डिफ्लेक्शन आ रहा है, galvanometer में डिफ्लेक्शन आ रहा है, ठीक है। तो आप इस तरीके से हर जगह पर देखेंगे तो galvanometer में डिफ्लेक्शन आ रहा है, इस तरीके से अभी भी आ रहा है, यहां पर भी आ रहा है, ठीक है। यहां पर लेकर चले तब भी आया, यहां लेकर चले तब भी आया। अब देखिए जीरो की तरफ ट्रेंड कर रहा है, जीरो की तरफ ट्रेंड कर रहा है, जीरो की तरफ ट्रेंड कर रहा है। तो देखेंगे एग्जैक्ट जीरो कहां आएगा, इसका मतलब इसके आसपास ही कहीं जीरो आने वाला है, इसके आसपास ही कहीं जीरो आने वाला है। Yes yes, so at this point, at this point as you can see थोड़ा सा करंट है यहां पर, थोड़ा सा करंट है, तो मैं इसको यहां पर लेके आऊं ये this reading is zero, this reading is nearly equal to zero, correct. ये आपका रीडिंग यहां पर जीरो आ रहा है एज यू कैन सी। तो यहां से मैं इस रीडिंग को नोट कर लूंगा और ये रीडिंग यहां पर हो जाएगी, क्योंकि यहां पर जो वायर्स हैं ये आपके वायर्स थे वन टू, और यहां पर आपको देखो यहां से आपने स्टार्ट किया तो ये पूरा का पूरा हंड्रेड, उसके बाद वापस ये सेकंड वायर है तो ये आपका पूरा हंड्रेड, तो ये टू हंड्रेड हो जाएगा। तो एक वायर, दो वायर और थर्ड वायर के इस पॉइंट पर आपका रीडिंग जीरो आया था, ये आपका है लगभग point five. So ultimately your reading is two hundred point five. तो जो रीडिंग आया लेक्लांचे सेल के करस्पॉन्डिंग वहां पर जहां पर galvanometer में जीरो डिफ्लेक्शन आया वो आया टू हंड्रेड पॉइंट फाइव, ठीक है। यहां से आपको पूरा का पूरा वायर में कंप्लीट लेंथ को नोट करना है, हंड्रेड एंड हंड्रेड, टू हंड्रेड, और थर्ड वायर में पॉइंट फाइव पर जब मैं आया था तो मेरा रीडिंग जीरो आया, तो two hundred point five centimetre is the first reading corresponding to Leclanche cell. अब हम चलेंगे डेनियल सेल के साथ, तो उसके लिए क्या करेंगे, अब जो हमारा ये की है, अब जो हमारा की है तो इसको तो अपन कर लेंगे ओपन। ये देखिए टू वे में अपन इसको ओपन कर लेंगे, ओके, और जो डेनियल सेल वाला है इस की को अपन क्लोज कर लेंगे, ठीक है। तो अब जो सर्किट में आपका सेल कनेक्टेड है दैट इज डेनियल सेल। आप देख पा रहे होंगे टू वे स्विच का बहुत सुंदर तरीके से आपने यहां पर यूज किया है। तो अब जो लेक्लांचे सेल हट चुका है क्योंकि इसका की ओपन है, और डेनियल सी, डेनियल सेल यहां पर कनेक्टेड है क्योंकि इसका की क्लोज्ड है, ठीक है। तो सेम तरीके से हम यहां पर प्रोसीजर करने वाले हैं। हमें चाहिए हमारे galvanometer, galvanometer में जीरो डिफ्लेक्शन। तो देखेंगे जीरो डिफ्लेक्शन कहां आएगा। तो मैं स्टार्ट कर रहा हूं, यहां से स्टार्ट करूंगा पॉजिटिव एंड से। तो जब मैंने यहां पर चेक किया तो यहां पर देखो डिफ्लेक्शन आ रहा है, यहां चेक किया तो डिफ्लेक्शन आ रहा है, यहां किया तब भी डिफ्लेक्शन आ रहा है, लेकिन ये देखो जीरो की तरफ टेंड करने लगा, जीरो की तरफ टेंड कर रहा है, जीरो की तरफ टेंड कर रहा है, मतलब जल्दी ही जीरो आने वाला है स्टूडेंट्स। बहुत ध्यान से देखेंगे, ये क्या बात है, यहां पर थोड़ा सा और आगे, यहां एग्जैक्टली लाइव आपके सामने प्रैक्टिकल चल रहा है। ये क्या जीरो दिख रहा है, अरे तालियां बजा दो यार, दोनों बार जीरो दिख गया है। तो एग्जैक्टली द सेम ये आपको रीडिंग नोट करना है, और ये जो रीडिंग आया है आपका वो आया है आपका डेनियल सेल के करस्पॉन्डिंग। तो यहां से देखिए रीडिंग लेने का तरीका क्या है, क्योंकि हमने वहां से स्टार्ट किया था तो ये एक पूरा वायर आपका कंप्लीट गया, तो ये हंड्रेड सेंटीमीटर। उसके बाद आप इधर से इधर आए हैं, ठीक है। तो अब रीडिंग आपका नेक्स्ट यहां से लेके यहां तक का लेंथ लेना है, तो ये ऊपर वाला स्केल अपन पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि आपका यहां तक तो हंड्रेड आ गया, हंड्रेड के बाद यहां से लेके यहां तक जहां पर आपका galvanometer में जीरो डिफ्लेक्शन आ रहा है, तो एज आई कैन सी ये आपका 22 के सामने है। तो यहाँ से लेके आपका यहाँ तक हो गया 22, तो 100 वो और 22 ये, तो 122, 122 is the reading of potentiometer wire with respect to Daniell cell. और अब हमारे पास L1 है, L2 है, अब हम EMF को इजीली कंपेयर कर, कर पाएंगे। E1 by E2 that is equals to L1 by L2। So that is your practical. और अब मैं फाइनल कंपैरिजन करूंगा, फिर से ले चलता हूं आपको थियोरेटिकल पर, चलते हैं बोर्ड के ऊपर और वहां पर देखते हैं कि किस तरीके से हम इसको EMF को कंपेयर कर सकते हैं, जो हमारा कंसेप्ट है उसको यूज करेंगे। एंड आई होप आपको बहुत मजा आया होगा। हाँ तो स्टूडेंट, हमने रीडिंग ले लिया था, लेक्लांचे के करस्पॉन्डिंग रीडिंग ले लिया था, डैनियल के करस्पॉन्डिंग रीडिंग ले लिया था। अब हमारे को, अ, कंपेयर करना है इनका EMF। तो देखो E1 क्या था आपका, लेक्लांचे सेल था, लेक्लांचे सेल। तो इसके करस्पॉन्डिंग जो लेंथ आया था ये आया था 200.5 सेंटीमीटर, 200.5 सेंटीमीटर। और E2 था आपका डैनियल सेल, और डैनियल सेल के रेस्पेक्ट में जो रीडिंग आया था दैट इज 122 सेंटीमीटर। तो ये आपने लिख लिया यहां पर 122 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर ने सेंटीमीटर को उड़ाया, और ये जब आप रेशियो लोगे तो जो आपका E1 by E2 आ रहा है this is nearly equal to 1.64 आ जाएगा, 1.64। सो दिस इज योर कंपैरिजन कि जो आपका E1 है, मतलब E1 मतलब लेक्लांचे का जो आपका EMF है दैट इज 1.64 टाइम्स ऑफ डैनियल। तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो कि जो E1 जो है दैट इज 1.64 टाइम्स ऑफ E2। लेक्लांचे का जो EMF है दैट इज 1.64 टाइम्स ऑफ E2 means Daniell. So this is your practical and I hope you enjoyed it a lot. बहुत मजा आपको आया होगा। I am your physics mentor Shubham Pareek. So keep practicing. Meet you soon in the next session. Till then, bye bye.